तो ये लो दोस्तो मेरा नाम है मीना आज मेरी मम्मी ने मुझे से कहा है कि मुझे दादी के पास जाना है अरे यार ये रास्ता इतना खराब है मुझे तो बच बच के जाना होगा ये देखो दोस्तो मेरा गाउं कितना बड़ा है पर यार मेरे ये गाउं के रास्ते तो इतने खराब है मुझे तो दादी मिल भी नहीं जी दादी आथ कहां पे हूँ अरे यार दादी तो सच में नहीं मिल रही मुझे मम्मी ने तो मुझे ये भी नहीं बताया कि दादी कहां पर है अरे यार मैं मम्मी को कहां पर डूंडू पर मम्मी ने कहा था कि वो सब्जी मंडी के पास है चलो यार मैं वहें चलके देखती हूँ चलो यार, अब मैं दादी के पास पहुंची गया चलो यार, मैं दादी को बात बता देती हूँ कि मम्मी ने बुलाया है चलो यार, रिक्षी वाले भाईये, थोड़ा जल्दी से जलो हमको जल्दी जल्दी जाना है अरे यार ये रास्ता तो बड़ा खतरनाक है मैं जल्दी जल्दी से चलती हूँ चलो यार मैं जल्दी से चलती हूँ अजे यार मुझे और कितना दूल जाना है हमारा खीट और कितना दूल है और कितना दूल जाना है अरे यार मुझे तो समझी नहीं आ रहा और कितना दूल जाना है चलो यार अब हमारा अगर आई गया चलो दादी चलो चलो यार अच्छा तो दादी ने मुझे से कहा है कि मेरी बेन रिमान सी के लिए लाइट के लिए मुझे सबजियां लेके आनी है चलो यार यहां से मैं बाउल ले लेती हूँ और सबजियां लेके आती हूँ अरे दोस्तो यहां पल तो इतने सारे साप है यह साप तो मुझे डस भी लेंगे मैं तो सारी सबजियां बच बच कर ले लेती हूँ नहीं तो फिर इन में से कोई न कोई साप तो मुझे मारी डालेगा चलो यार मैं जल्दी से ले लेती हूँ अरे यार हमारे केत में तो दादी ने कितनी सारी सबजिया हुगा रखी है मैं तो यहां कभी भी नहीं आई थी चलो यार मैंने सारी सबजिया ले ली अरे यार अभी और रेडियो अरे यारी कुतने सारे साफ है पर ये साफ मेरी तरफ क्यों नहीं आरे ये साफ ये क्या बात हुई ये तो मेरे को महर भी नहीं दे पर मैं इनके रास्ते में आराँ तो अपर ये मेरे पिछा आरे चलो मैं दादी को दे देती हूं सारा सामान अरे यार दादी ने भाईया से मचली पकड़ने को का है अरे यार चलो मैं जल्दी से मचली पकड़ लेता हूँ अरे यार कौन सा का हुआ ये तो बगारा है मचली बगाई अब मैं नानी को दे देती हूँ चलो यार अरे दादी ने मुझसे अंडे लेने का कहा है चलो यार अंड़ लेकर आती हूँ अरे यार मुझे पाँच पाँच अंड़ लाने है वो कहा से लाऊंगी चलो यार मैं अपने चाचा के फार्म में से मुर्गी के फार्म में से अंड़ ले लेती हूँ अरे यार ये कैसी शेतान मुर्गियां ये कितना बगती है अरे ये कैसी मुर्गी बागने के बाद अंडे कौन देता है चलो यार इसको बठा देती हूँ अरे यार ये अंडा देने वाली है चलो यार मैं इस मुर्गी को पकटा हूँ जल्दी जल्दी है इसकी हेल्थ मैंने कम करी दी अरे यार अभी मैं इसको नही पकशकता मुझे अंडा लेके आना है अरे यार उसकी हेल्थ भापिस से बढ़ गई अब मैं ऐसे करूँगा पहले ही अंडे ले लो मैं फिर आराम से पकड़ूंगा इनको चलो यार मेरे सारे पांच अंडे हो गए अब जाके मैं नादी को लेके आती हूं नाइ नाइ ये तो अंडे मुझे दादी को देने मेरी बूले अच्छी लगी त लाइकन सस्क्केप्प्र करें देखोरों दादी मेरी मम्मी के लिए खाना है